हाँ साहब, आपको हम पर विश्वास है ना?
शिवबा, विश्वास पर से विश्वास उठ सकता है, पर आप पर से नहीं। इतना भरोसा है हमें आप पर।
बस हमें एक कुशल बहरूपिया चाहिए।
बाहर आ जाओ, दरवाजा खोलो, चुपचाप बाहर आ जाओ। कब तक छिपोगे तुम? यदि तुम चुपचाप बाहर आ गए तो हम तुम्हें दंडित नहीं करेंगे। बाहर आ जाओ। सैनिकों पकड़ो उसे, बचकर जाने ना पाए। पकड़ो उसे, पकड़ो उन घुसपैठियों को। राजे, राजे, एक उत्पाती ने चारों ओर उत्पात मचा रखा है। राजे, उसने पहले हमारी आंखों में भस्म फेंकी, फिर पता नहीं कहां से पत्थर मारने लगा, और इससे पहले कि हम उसे पकड़ते राजे, वो हमारी सबकी नजरों से, आंखों से ओझल हो गया।
हम अपने 4 सैनिकों के साथ उसे पकड़ने का अथक प्रयास करते रहे, लेकिन राजे पता नहीं वो कहां गायब हो गया। आसमान निकल गया या जमीन में समा गया।
चार सैनिकों के साथ? अच्छा, हम समझ गए। मानकोजी काका, आपने कहा आप चार सैनिकों को अपने साथ ले गए थे।
जी राजे।
परंतु जबकि हमने अभी 5 सैनिक अंदर आते हुए देखे। आप लोग इस ओर जाइए।
जी राजे।
और आप लोग दूसरी ओर देखिए।
चलो।
राजे, आपने पूछा कि हमने क्या गुनाह किया है। हमने कोई गुनाह नहीं किया है। तो आप ये बताइए किस जुर्म में आपके सैनिक हमें पकड़ करके यहाँ मुजरिम की तरह खड़ा कर दिए हैं?
तुम दरबार में क्यों हो, इसके 3 कारण हैं। पहला, तुमने लाल महल के बाहर उत्पात मचाया। दूसरा, तुमने मंदिर के अंदर उपद्रव किया। वो उपद्रव तुमने हमारा ध्यान अपनी ओर खींचने के लिए किया था। और तीसरा, तुम जो दिखाई दे रहे हो वो हो नहीं। तुम ना तो कर्म से यवन हो और ना ही जन्म से। बचपन में तुम्हारे माता पिता ने तुम्हारा कर्ण छेदन करवाया था, जिसके निशान अब भी तुम्हारे कानों पे हैं।
तुम हिंदू हो और तुम जैसा सफल भेष बदलने वाला व्यक्ति एक कुशल बहरूपिया ही हो सकता है, इसलिए तुम हमारे दरबार में हो। हमें जैसा व्यक्ति चाहिए था वो हमें मिल गया।
राजे, आपकी कुशाग्र बुद्धि के बारे में हमने बहुत सुना, आज देख भी लिया। विश्वास कीजिए हमारा, बहिर्जी नायक को आज तक कोई पहचान नहीं पाया, लेकिन आपकी दिव्य दृष्टि ने हमें पहचान लिया। हमारे अंदर जो ये गुण है, कला है, हमारी इच्छा है कि आपके स्वराज के मार्ग में ये काम आए।
सबसे पहले तो तुम्हें अपनी असली पहचान सबको बतानी होगी।
राजे, आपका आदेश सर आंखों पर, पर मेरी एक विनती है।
कहो,
राजे, मेरा असली रूप मेरी मां के सिवा और किसी ने नहीं देखा, तो मैं चाहता हूं कि ये जो मेरा रूप है सिर्फ आप ही देखें।
किसी को कोई आपत्ति? अब हमारी खोज समाप्त हुई, हम तोड़ना जा रहे हैं।
राजे, राजे, हम जानते हैं आप माँ साहब से आज्ञा ले चुके हैं, परंतु हमारी एक विनती है, आपको वापस सुरक्षित आना होगा, हमारे लिए, पूरे परिवार के लिए, अपनी सह्याद्री के लिए।
हम आपकी भावनाओं को समझ रहे हैं सही, परंतु आप हमारी बिल्कुल चिंता मत कीजिए। हम अकेले तो नहीं जा रहे हैं, हमारे साथ हमारे साथी भी तो हैं। और यदि आपकी तरह उनकी पत्नियां भी यूं भावुक होने लगी तो सोचिए उनकी इच्छा शक्ति पर कितना गहरा प्रभाव पड़ेगा।
आप मां साहिब की तरह हमारा उत्साह बढ़ाइए। रानी साहिब, इस समय हमारा पहला उद्देश्य है अपनी प्रजा की रक्षा करना। ये बहुत बड़ा दायित्व है हमारे कंधों पर।
राजे, इस वक्त आप हमारे राजे की नहीं, एक योद्धा की भाषा बोल रहे हैं। आप चाहिए, परंतु वापस आने पर हम आपको ऐसे ही देखना चाहते हैं।
राजे, तोरणा किले में हमें सबसे पहले गडकरी मिलेगा।
गडकरी?
जी, तोरणा किले की सुरक्षा की व्यवस्था गडकरी संभालता है।
इसका अर्थ है आपको तोरणा किले के बारे में पूरी जानकारी है।
हाँ राजे, inayat khan को जितनी उसके आदमियों के बारे में जानकारी नहीं है उससे अधिक मुझे है, और मुझे पूरा विश्वास भी है कि हम तोरणा किले में आसानी से प्रवेश कर जाएंगे।
कैसे? क्या गडकरी हमारी सहायता करेगा?
क्यों नहीं करेगा राजे, हर व्यक्ति की कोई ना कोई कमजोरी होती है, और गडकरी की सबसे बड़ी कमजोरी ये है कि वो भूत प्रेत से बहुत डरता है।
अच्छा, वो भूत प्रेत से डरता है, तो तोरणा किले की सुरक्षा व्यवस्था कैसे संभालता होगा?
बहुत खूब संभालता है राजे, नहीं तो inayat khan कब का उसे ठोकर मार के निकाल देता। वो केवल अपने दादा के भूत प्रेत से डरता है।
भगवान के लिए मुझे छोड़ दो, भगवान के लिए हमें छोड़ दो, भगवान के लिए हमें छोड़ दो, भगवान के लिए मुझे छोड़ दो, मुझे छोड़ दो, हमें छोड़ दो, हमें छोड़ दो, हमें छोड़ दो, हमें छोड़ दो। पांडुरंगा, फिर वही सपना। दादाजी, आप हमारे पीछे क्यों पड़े हैं? श्राद्ध में हमने 100 ब्राह्मणों को भोज दिया था, फिर भी आप मेरा पीछा नहीं छोड़ रहे हैं। जब तब सपने में आकर मुझे डराते रहते हैं। पांडुरंगा, पांडुरंगा, पांडुरंगा।
सावधान बहर जी, अब हम inayat khan के इलाके में फूक फूक कर कदम रखना होगा हमें।
आप चिंता ना करें राजे, हम तो आदिल शाह के महल में भी 15 दिन रह चुके हैं। जब बीजापुर के सुल्तान को हमारी भनक नहीं लगी तो ये inayat khan को तो हवा भी नहीं लगेगी।
इसलिए तो हम तुम्हें अपने साथ लाए।
नूर खान, तूने काफिरों का साथ देने का नतीजा देख लिया ना? अब तेरे खानदान में कोई भी दोबारा ऐसी हरकत करने की जरूरत नहीं करेगा।
इस जलील हरकत की सजा मौत है, मौत। खुदा की कसम मैं तुझे यही मार डालता, लेकिन किलेदार हुजूर ने तुझे जिंदा रखने के लिए कहा है। हट!
दादाजी दया करो मुझ पर, क्या बिगाड़ा है मैंने आपका? अब तो कैलाशवासी हो जाओ। पता नहीं अपने जीवन में आपने ऐसा कौन सा कर्म किया जो अब तक आपको मोक्ष नहीं मिला।
दोस्त, मूर्ख बालक, तेरा अंत आ गया है। अब तू शीघ्र ही काल के गाल में समा जाएगा।
साधु महाराज, श्राप क्यों दे रहे हैं? क्या बिगाड़ा है मैंने आपका?
क्या बिगाड़ा है? तुमने घोर अनर्थ किया है। तुझे डरावने स्वप्न आते हैं ना? बोल।
धन्य साधु महाराज, आप तो अंतर्यामी हैं।
और तेरे स्वप्न में तेरे दादाजी आते हैं, फिर आकर के तेरे छाती पे बैठ जाते, तेरा गला दबाते हैं।
हाँ,
है ना?
सच सच महाराज, एक एक शब्द सच है।
तूने अपने बाबा, अपने दादा दोनों का अपमान किया है, इसलिए उनकी आत्माएं तुझसे रुष्ट हैं। तुझे अब जाना होगा
जाना होगा? कहाँ जाना होगा महाराज?
अपने दादाजी के पास। यमराज तुझे लेने आ रहे हैं, तैयारी कर।
पांडुरंगा, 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 मैं क्या करूं? पांडुरंगा, तू ही कोई रास्ता बता। साधु महाराज, आप हमारे दादाजी को, मतलब मेरे पूर्वजों को कैसे जानते हैं?
दोस्त, पापी, मूर्ख, औरणाई देवी को विदेशी शासकों ने बंदी बना लिया है और तू देवी मां की रक्षा करने के बजाय उस निशंसकों के किले की रक्षा कर रहा है और पूछता है हमसे कि हमने क्या किया है।
आप मुझे दंडित ना करें, आप तो अंतर्यामी हैं। तो औरणाई देवी को मैंने तो बंदी नहीं बनाया ना।
देवी मां को उनके भक्तों से दूर रखकर स्वयं दिन रात पूजा पाठ में लीन रहता है। तुझे क्या लगता है तुझे पुण्य मिलेगा? तुझे पुण्य नहीं, पाप मिलेगा, नर्क में जाएगा तू।
साधु महाराज, हमारी समस्या का समाधान कीजिए, मुझे यमराज से बचाइए, मैं मरना नहीं चाहता। हाँ? हाँ? साधु महाराज, आप ये क्या कर रहे हैं? इस संकट से उबारिए, कुछ उपाय बताइए महाराज, कुछ उपाय बताइए।
उपाय है बच्चा,
उपाय? क्या उपाय है? क्या उपाय है महाराज? मैं करूंगा, सब उपाय मैं करूंगा।
केवल एक उपाय है। कान इधर लाओ, ध्यान लगाओ और शांत मन से सोचो। आने वाले दशहरे के शुभ दिन पे देवी माँ को माला चढ़ानी है और नवरात्र की पूजा की तैयारी के लिए हमें अभी इसी समय मंदिर में प्रवेश करना होगा।
असंभव, असंभव। किले में जाने का प्रश्न ही नहीं उठता।
तो हम जा रहे हैं, तुम दिन रात inayat khan के चरणों में पड़े रहो और यमराज के आने की प्रतीक्षा करो।
साधु जी महाराज प्रणाम। साधु जी महाराज, आप लोग जाइएगा नहीं, मैं आप लोगों के लिए भोजन की व्यवस्था कर रही हूँ।
इसकी कोई आवश्यकता नहीं है। एक देशद्रोही के घर का अन्न क्या, जल भी हम ग्रहण नहीं करते।
देशद्रोही और मैं?
हाँ, तुमने देवी माँ के साथ विश्वासघात किया है। तोड़नाई माँ को एक निःशंस अत्याचारी ने बंदी बनाकर रखा है और तुम उस किले की रक्षा करते हो। धिक्कार है तुम पर। हमारे चरण तुम्हारी चौखट पर आ गए, यही तुम्हारे लिए बहुत बड़ी बात है। चलिए गुरुजी।
चलो शिष्य।
नहीं साधु जी, साधु जी रुकिए, साधु जी। स्वामी देखिए, इनका शिष्य सत्य कह रहा है, आप इनकी बात मान लीजिए।
ठीक है भाग्यवान, जैसा तुम कहती हो। मैं कल सुबह जाकर किलेदार inayat khan से मिलता हूँ।